नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। मुंबई के मातोश्री सभागार में रिलायंस इंडस्ट्री की इकतालीसवीं एनुअल जनरल मीटिंग हुई। इसमें बड़े ऐलान रिलायंस जियो को लेकर किए गए। रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने नए जियो फोन 2, जियो फोन पर व्हाट्सएप सपोर्ट, Jio GigaFiber, FTTH fibre optic solution और मॉनसून धमाका का ऐलान किया है। तो चलिए नजर डालते हैं इन 10 बड़ी बातों पर। इस ऐलान में सबसे बड़ा जो ऐलान था वो ये था कि रिलायंस ने जियो गीगा फाइबर आपके घर और छोटे इंडस्ट्री तक फाइबर कनेक्टिविटी पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। जियो गीगा फाइबर का रजिस्ट्रेशन 15 अगस्त से शुरू हो रहा है। जिस एरिया से सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन किए जाएंगे उन्हें वरीयता दी जाएगी। फिलहाल देश भर के 1100 शहर में यह सुविधा उपलब्ध होगी। कंपनी का कहना है कि दुनिया के सबसे बड़े ग्रीनफील्ड फिक्स्ड लाइन ब्रॉडबैंड के जरिए एक जीबीपीएस तक की इंटरनेट स्पीड यूजर्स को मुहैया की जा सकेगी। जियो गीगा फाइबर में गीगा फाइबर राउटर के साथ Jio Giga TV set top box दिया जाएगा। इस सेट टॉप बॉक्स की मदद से यूजर दूसरे गीगा टीवी या मोबाइल पर वीडियो कॉल कर सकेंगे। इसके अलावा कई हाई डेफिनेशन चैनल का एक्सेस कस्टमर्स को दिया जाएगा। जियो गीगा टीवी की बात करें तो ये एक स्मार्ट सेट टॉप बॉक्स है जो एक स्मार्ट रिमोट के साथ आता है। इस बॉक्स को अपनी टीवी से जोड़ते ही आपकी टीवी स्मार्ट टीवी हो जाएगी। इस बॉक्स के जरिए आप वीडियो कॉल भी कर सकेंगे। जैसे अगर आपके पास गीगा टीवी है जो आप किसी भी ऐसी टीवी जिसे गीगा टीवी से जोड़ा गया है उसे हाई क्वालिटी वीडियो कॉल कर सकेंगे। यहाँ तक कि फ़ोन पर भी टीवी के ज़रिए कॉल की जा सकेगी। इसका रिमोट वॉइस कमांड सपोर्ट के साथ आता है, जिसकी मदद से आप बस बोलकर अपनी टीवी को ऑपरेट कर सकेंगे। इस बॉक्स को इंस्टॉल करने के लिए आपको एक भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये यूज़र्स के लिए पूरी तरह से फ्री होगा। सर्विस को लेकर जियो की तरफ से अभी कोई बयान नहीं आया है, लेकिन इतना कहा जा रहा है कि यूजर्स को सर्विस के लिए डिपॉजिट जमा करना पड़ सकता है। ढाई हजार करोड़ का निवेश फाइबर पॉइंट की मदद से पूरे देश में ब्रॉडबैंड की सुविधा देने के लिए कुल ढाई हजार करोड़ रुपए का निवेश किया गया है।
For more information, log on to www.glibs.in.